Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत सुंदर sweater का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए दो Colours Ka design है और देखिए बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इस डिज़ाइन को डालने के लिए हमें एट के मल्टीपल पे फंदे लेने हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं, तो ये हमारा डिज़ाइन सेट हो जाएगा। और ये ट्वेल्व रोज़ का रिपीट पैटर्न है और देखिए बहुत सुंदर पैटर्न है। और देखिए बैक साइड से इस तरीके का दिखता है। देखिए बिल्कुल भी इसमें धागे खींचे नहीं दिखते हैं और दो Colours का है और एक ही धागा चलाते हुए हम इस दो Colours के डिज़ाइन को बना के रेडी करेंगे। तो बहुत सुंदर और सिंपल डिज़ाइन है, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को डालने के लिए मैंने एट के मल्टीपल पे फंदे लिए हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। तो यहाँ पे मेरे एट के मल्टीपल पे सोलह फंदे और दो फंदे एक्स्ट्रा अठारह फंदे हैं। ठीक है, जो भी आप प्रोजेक्ट बनाएंगे तो इसी हिसाब से आप फंदे डालेंगे तो आपका जो डिज़ाइन है बिल्कुल सेट हो जाएगा। अब देखिए राइट साइड से हमारा ये डिज़ाइन स्टार्ट होगा। ठीक है, मैं बॉर्डर आपको बना के नहीं दिखा रही हूँ, आपको जो बॉर्डर बनाना है आप बना सकते हैं। तो देखिए राइट साइड से हमारा डिज़ाइन स्टार्ट होगा और देखिए हमें कलर भी यहीं से चेंज करना है। तो देखिए मैं इस कलर से बना के दिखा रही हूँ आपको, फिर आपको लुक भी पता चल जाएगा कि किस कलर में ये कैसा दिख रहा है। ठीक है, तो देखिए इस तरीके से ये धागा हम अटैच कर लेंगे। ये जो धागा हमारा चल रहा है उसमें हम इस तरीके से लगाएंगे। ये देखिए राइट साइड से हमारा डिज़ाइन स्टार्ट होगा। तो देखिए जो अभी मैं रो आपको दिखाऊंगी, जो फर्स्ट रो है, देखिए फ्रेंड्स ये हमारी बेसिक रो है। बस हम इसे स्टार्टिंग जब हम करेंगे डिज़ाइन की तभी हम बनाएंगे और बाकी फिर हमें ऑटोमेटिकली हमारे डिज़ाइन के हिसाब से चलेगा। तो देखिए ये बेसिक रो है राइट साइड है, तो इसे हम इस तरीके से सीधा सीधा बुन के रेडी करेंगे। देखिए फ्रेंड्स बहुत सुंदर डिज़ाइन है। आप छोटे बेबी के लिए इसका ड्रेस बना सकते हैं, कैप बना सकते हैं, lady cardigan में भी आप इसे अप्लाई करेंगे लाइट्स लाइट से कलर डाल के, तो बिल्कुल readymade look का आपका sweater बन के रेडी होगा। मार्केट में आपने देखा होगा इस तरीके के कंप्यूटराइज्ड डिज़ाइन वाले sweater बहुत महंगे मिलते हैं, तो आप घर पे से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत सुंदर लगता है और विंटर सीजन में काफ़ी वार्म होते हैं। तो बेसिक रो हमारी राइट साइड से वन कंप्लीट हो गई है। अब देखिए ये बेसिक रो टू है। देखिए ये बैक साइड है, बैक साइड से हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। एज का फंदा अगर आप उतारना चाहते हैं तो उतार सकते हैं। देखिए मैं इसे बुन के लेती हूँ। तो देखिए बैक रो हमारी इस तरीके से उल्टा उल्टा बुन के रेडी होगी। बस ये डिज़ाइन को सेट करने के लिए ही हमें दो लाइंस बनानी है। ये देखिए इस तरीके से हम बैक रो को उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये हमारी बेसिक रोज कंप्लीट हो गई हैं। अब देखिए राइट साइड है, अब हमारा यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट होगा। देखिए डिज़ाइन स्टार्ट करने के लिए फिर हमें कलर चेंज करना है। तो देखिए पहले एज का फंदा है, ये हम सीधा बुन लेंगे। उसके बाद देखिए एक फंदा हम स्लिप करेंगे। ये देखिए आपको ध्यान से देखना है, डिज़ाइन हमारा यहीं से स्टार्ट होगा। एज का फंदा बुन लेंगे, उसके बाद एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए छः फंदे हमने सीधे बुने। फिर हम क्या करेंगे, एक दो फंदे स्लिप करेंगे, ठीक है। साइड में एक रहेगा क्योंकि डिज़ाइन को सेट करने के लिए हमें इसी तरीके से बनाना पड़ेगा, ठीक है। फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे सीधे। अब देखिए फिर से एक फंदा हम स्लिप करेंगे, एच का फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए बस आपको क्या करना है, छः सीधे दो स्लीप, छः सीधे दो स्लीप, छः सीधे दो स्लीप, ऐसे ही आपको रो कंप्लीट करनी है। और लास्ट में फिर आपको एक फंदा स्लीप और एक सीधा बनाएंगे। आप इस मल्टीपल पे फंदे डालेंगे तो सेम ऐसे ही आपका डिज़ाइन पूरे जो आपका भी प्रोजेक्ट होगा उसमें सेट हो जाएगा, ठीक है। तो रो वन हमारी राइट साइड से कंप्लीट हो गई है। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, अब देखिए रो टू है बैक साइड से। तो देखिए रो टू में हम क्या करेंगे, एच का फंदा मैं बुन बुन रही हूँ, देखिए ऐसे। देखिए जो स्लिप फंदा है इसे हम स्लिप करेंगे और जो बुने हुए फंदे हैं वो हम बुन लेंगे। तो बैक साइड से हम इन्हें उल्टा बुनेंगे। तो देखिए एक फंदा स्लिप और देखिए ये छः फंदे हमारे उल्टे। फिर देखिए दो फंदे स्लिप, फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे उल्टे, फिर एक फंदा स्लिप और ये एच का फंदा ये हम उल्टा बुन लेंगे ऐसे। देखिए रो टू हमारी कंप्लीट हो गई है बैक साइड से। अब देखिए राइट साइड है और ये हमारी रो थर्ड है। तो देखिए रो थर्ड में आपको ध्यान से देखना है, ये देखिए फिर हम कलर चेंज करेंगे, ठीक है। ये देखिए एच का फंदा हमने सीधा बुन लिया। अब हमें क्या करना है, जो ये फंदा है इसे हमें टर्न करना है इस साइड को, ठीक है, लेफ्ट साइड को टर्न करना है। तो इसके लिए देखिए आप ध्यान से देखिएगा, इसे आप हल्का ऐसे निकाल लीजिए, कहीं नहीं जाएगा ये फंदा। एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, ये ध्यान से देखिएगा, फिर एक फंदा हम स्लिप करेंगे क्योंकि दो फंदों के साथ हमें इसे टर्न करना है। फिर हम इस फंदे को ऐसे उठा लेंगे, देखिए फिर हम इसे सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये हमारे लेफ्ट साइड को टर्न होगा, ठीक है। अब हमें दो फंदे बीच में सीधे बुनने हैं, देखिए एक और दो, दो फंदे हमने सीधे बुन लिए। अब देखिए यहाँ पे हमारे दो फंदे हैं तो हमें डिज़ाइन को लेफ्ट और राइट टर्न करना है, ठीक है। पहले हम राइट साइड को टर्न करेंगे। तो देखिए इस फंदे को आप यहीं पे बुन लीजिए, बहुत ही ईजिली बुना जाता है। देखिए यहाँ पे से हम इस फंदे को ऐसे बुन लेंगे। ये देखिए एक फंदा हमने बुन लिया, फिर देखिए ये फंदा हम स्लिप करेंगे ऐसे, फिर देखिए दूसरा फंदा हम बुन लेंगे और इन फंदों को ऐसे निकाल लेंगे।
ये देखिए हमारा डिज़ाइन राइट साइड को टर्न हो गया। अब इसको हमें लेफ्ट साइड को टर्न करना है, तो इसके लिए देखिए इसे इस तरीके से निकालेंगे, ठीक है। एक फंदा हम पहले सीधा बुनेंगे ऐसे, फिर एक फंदा हम स्लिप करेंगे ऐसे, फिर इस फंदे को उठा के इस तरीके से हम बुन लेंगे। ये देखिए ये डिज़ाइन लेफ्ट और राइट टर्न हो गया। अब देखिए ये चार फंदे थे, जैसे हमने दो फंदे बीच में सीधे बुने वैसे ही बुनेंगे। तो देखिए एक दो फंदे सीधे, फिर देखिए इस वाले डिज़ाइन को हमें फिर से राइट साइड को टर्न करना है। तो देखिए इसे यहाँ से इस तरीके से ईजिली हम बुन पाएंगे। देखिए एक बार हम इसे निकाल के आगे पीछे ऐसे लगाएंगे ना तो काफ़ी बार फंदे गिर जाते हैं, तो ऐसे बुनेंगे बहुत ईजिली बना जा बुन जाता है ये। तो देखिए ऐसे बुनेंगे, एक फंदा बुना, ये देखिए फिर एक फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर देखिए दूसरे वाले फंदे को हम ऐसे बुन लेंगे। यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है। और ये देखिए एच का फंदा है, ये लास्ट में हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, देखिए ये हमारी रो थर्ड कंप्लीट हो गई है राइट साइड से। अब देखिए बैक साइड है और ये हमारी फोर्थ रो है। तो देखिए फोर्थ रो में हम क्या करेंगे, ये देखिए जो फंदे जैसे दिख रहे हैं हम वैसे बुनेंगे। तो देखिए एक दो फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर देखिए एक दो तीन चार फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, फिर से एक दो फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, फिर एक दो तीन चार फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, फिर लास्ट में दो फंदे उल्टे। देखिए ये हमारी रो फोर्थ कंप्लीट हो गई है। और ये देखिए इस तरीके का हमारा डिज़ाइन हो गया। अब देखिए रो रो हमारी फिफ्थ आ गई है, ठीक है। अब देखिए रो फिफ्थ को फिर से आपको ध्यान से देखना है। देखिए रो फिफ्थ में हम क्या करेंगे, देखिए एच का फंदा हम सीधा बुन लेंगे और इस फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे ऐसे। अब देखिए हमें क्या करना है, जो ये वाला फंदा है, ठीक है, पहले हम क्या कर रहे थे दो फंदों के साथ टर्न कर रहे थे लेफ्ट राइट को, अब हमें एक ही फंदे के साथ करना है। तो देखिए यहीं पे हम बुन लेंगे इसे। देखिए ऐसे पहले हम पीछे वाला फंदा बुनेंगे, ये देखिए ये पीछे वाला फंदा बुनेंगे, उसके बाद हम इस ये आगे वाले फंदे को बुनेंगे। ये देखिए तो ये डिज़ाइन हमारा टर्न हो गया। अब देखिए दो फंदे हमारे बीच में सीधे आ जाएंगे, ये देखिए एक और दो। अब इस वाले को हमें राइट साइड को टर्न करना है, तो देखिए इसे यहाँ से हम पहले इस वाले फंदे को बुनेंगे, फिर हम आगे वाले फंदे को बुनेंगे ऐसे। ये देखिए अब दो फंदों का गैप है तो दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे ऐसे। अब इस फंदे को हमें इधर टर्न करना है, तो देखिए बैक साइड से पहले हम पीछे वाला फंदा बुन लेंगे ऐसे, फिर हम आगे वाला फंदा बुनेंगे ऐसे। ये देखिए अब फिर से दो फंदों का गैप है बीच में, दो फंदे हम बुनेंगे सीधे। अब इस वाले फंदे को हमें राइट साइड को लेके आना है, तो पहले हम इसे हल्का सा खींच के यहीं पे हम इस तरीके से सीधा बुन लेंगे, फिर हम आगे वाले फंदे को ऐसे सीधा बुनेंगे। अब देखिए दो फंदे लास्ट में हमारे सीधे हो गए, एक और दो।
ये देखिए इस तरीके से हमारा डिज़ाइन आ गया है। अब देखिए बैक रो है, देखिए ये हमारी सिक्स्थ रो है, मतलब एक साइड के पैटर्न की ये हमारी सिक्स्थ रो है। तो सिक्स्थ रो को हमें क्या करना है, बैक साइड से उल्टा उल्टा बुन के रेडी करना है। देखिए फ्रेंड्स बहुत सिंपल डिज़ाइन है ये। अगर आपको मेरा डिज़ाइन पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप इसे एक बार इतने ही फंदे डाल के बनाइएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। फिर आप इजीली जो बड़ा आपका प्रोजेक्ट होगा उसमें इसे बना सकते हैं। बहुत सिंपल डिज़ाइन है, एक बार आपका हाथ सेट हो गया तो बिल्कुल इजीली ये बन जाता है, बहुत जल्दी बन के ये रेडी हो जाता है। तो देखिए ये हमारी सिक्स रोज़ कंप्लीट हो गई है और देखिए हमारा डिज़ाइन भी ये सेट हो गया है। अब देखिए फिर से हमें क्या करना है, सिक्स रोज़ बुननी है। देखिए दो बेसिक रो थी, ये हमें स्टार्टिंग में ही बुननी है। अब फिर से हम क्या करेंगे, कलर चेंज करेंगे। तो ये देखिए अब हम क्या करेंगे, फिर से सेवन्थ रो आ गई है। तो देखिए पहला फंदा हमने ये सीधा बुन लिया। देखिए अब हमें क्या करना है, ये देखिए जब हमने स्टार्ट किया था तो हमने क्या किया था, एक फंदा हमने सीधा बुना था, फिर उसके बाद हमने क्या किया था, यहाँ पे एक फंदा स्लिप किया था, ठीक है ना। और फिर हमने छः फंदे सीधे बुने थे शुरू में रो वन में। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हमारे डिज़ाइन की जगह चेंज हो जाएगी और इजीली आपको पता चल जाएगा। देखिए जो ये आपको बीच में दो फंदे ये दिख रहे हैं, ये देखिए ये जो दो फंदे दिख रहे हैं, ये फंदे हमें आप स्लिप करने हैं। बस आप डिज़ाइन के हिसाब से देख लीजिएगा। सेवन्थ रो में ऐसे ही आएगा, फिर फर्स्ट रो में आपका जहाँ जैसे आपने स्टार्ट किया, देखिए ये दो फंदे यहाँ पे दिख रहे हैं, ये दो स्लिप आएंगे। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए पहले हमने एज का फंदा बुना, ये देखिए, उसके बाद एक दो तीन, ये देखिए जहाँ हमने दोनों डिज़ाइन को टर्न किया था इसके बीच में जो दो फंदे सीधे हैं, अब ये फंदे हमारे स्लिप आएंगे सेवेंथ रो में, ठीक है। फिर से एक दो तीन चार पाँच छः फंदे सीधे, ये देखिए एक और दो, दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर से एक दो तीन और चार, देखिए चार फंदे हमारे सीधे हो गए। ये हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है, एट्थ रो है। अब देखिए पहला एज का फंदा है, मैं इसे बुन लेती हूँ। देखिए कोई लोग इसे उतारते हैं तो आपको अगर उतारने की आदत है तो आप उतार सकते हैं। अब देखिए एक, अब जो हमें जैसे दिख रहे हैं जो फंदे, देखिए एट्थ रो में तो वैसे ही बुनेंगे। देखिए चार फंदे सी उल्टे बुने हमने, दो फंदे स्लिप, एक दो तीन चार पाँच छः फंदे उल्टे, ये देखिए एक दो फंदे स्लिप, फिर से एक दो तीन चार फंदे उल्टे। तो देखिए हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए राइट साइड है और ये हमारी नाइन्थ रो है। देखिए नाइन्थ रो में हमें क्या करना है, फिर से कलर चेंज करना है, ठीक है। कलर चेंज करेंगे तो देखिए एक और एच का फंदा और एक फंदा सीधा। अब हमें डिज़ाइन को लेफ्ट राइट टर्न करना है। देखिए स्टार्ट किया था जब हमने, तब हमने साइड में एक ही फंदा रखा था। जब दो फंदे होंगे तो हमें लेफ्ट राइट को टर्न करना है। देखिए यहाँ पे फिर से ध्यान दीजिएगा। देखिए अब हमें राइट साइड और लेफ्ट साइड को टर्न करना है। देखिए राइट साइड को टर्न करने के लिए पहले हम इस फंदे को बुन लेंगे जो स्लिप वाला फंदा है, फिर एक फंदा हम ये देखिए स्लिप करेंगे, ठीक है, फिर दूसरे फंदे को हम इस तरीके से बुन लेंगे। तो देखिए बुनाई हमारी राइट को टर्न होगी। अब लेफ्ट को टर्न करने के लिए हमें क्या करना है, इस फंदे को थोड़ी देर के लिए ऐसे निकाल देना है। देखिए एक फंदा पहले बुनेंगे, फिर एक फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर इस फंदे को उठा के इस तरीके से हम बुन लेंगे। ये देखिए डिज़ाइन लेफ्ट और राइट को टर्न हो गया है। अब बीच में दो फंदों का गैप है। ये देखिए जो चार फंदे हैं इसमें से बीच के दो फंदे बुन लेंगे, एक और दो, दो फंदे बुन लिया। अब फिर से इस डिज़ाइन को लेफ्ट राइट टर्न करना है। देखिए फिर से देखिए बहुत ईजी डिज़ाइन है। ये देखिए पहले हम स्लिप वाला फंदा इस तरीके से बुनेंगे, फिर एक फंदा हम ये देखिए स्लिप करेंगे, फिर सेकंड फंदे को हम इस तरीके से बुनेंगे। ये देखिए डिज़ाइन हमारा राइट साइड को टर्न हो गया। फिर लेफ्ट को कट करने के लिए इसे पहले बाहर निकालेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, देखिए एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर इसे उठाएंगे और ये देखिए इसे हम सीधा बुन लेंगे ऐसे, फिर लास्ट के दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे ऐसे। ये देखिए नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है और ये हमारी टेंथ रो है। देखिए टेंथ रो को हमें क्या करना है, इस तरीके से जो फंदे हमें जैसे दिख रहे हैं वैसे ही हमें बुनने हैं। तो देखिए तीन फंदे हमारे उल्टे हैं, एक फंदा स्लिप, फिर से एक दो, दो फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, एक दो तीन, चार फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, एक दो, तीन फंदे उल्टे। देखिए हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई है। देखिए फ्रेंड्स अब हमारी इलेवेंथ रो आ गई है। तो पहले हम एच का फंदा सीधा बुन लेंगे, उसके बाद देखिए सेकंड वाले फंदे को भी सीधा बुनेंगे। अब इस डिज़ाइन को हमें राइट साइड को टर्न करना है, तो पहले हम इसे बुन लेंगे ऐसे, फिर हम आगे वाले फंदे को बुनेंगे ऐसे। ये देखिए ठीक है। अब बीच में हमारे दो फंदों का गैप है, एक और दो। अब हमें इसे एक ही फंदे के साथ टर्न करना है। ये देखिए पहले हम पीछे वाला फंदा बुनेंगे, फिर हम आगे वाला फंदा बुनेंगे ऐसे। ये देखिए डिज़ाइन हमारा लेफ्ट राइट को टर्न हो गया। अब बीच में हमारे दो फंदे हैं, एक और दो। फिर से इसे हमें राइट साइड को टर्न करना है। तो देखिए पहले इसे हल्का खींच के यहीं पे हम बुन लेंगे ऐसे, फिर हम आगे वाला फंदा बुनेंगे ऐसे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, देखिए दो फंदे हम बीच में सीधे बुन लेंगे। अब इस वाले फंदे को हमें फिर से लेफ्ट साइड को करना है। तो पहले हम देखिए बैक साइड से पीछे वाला फंदा बुन लेंगे ऐसे, फिर आगे वाले फंदे को बुनेंगे ऐसे। ये देखिए अब लास्ट में हमारे दो फंदे सीधे।
ये देखिए ये हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है और ये हमारी ट्वेल्व रो है। देखिए ट्वेल्व रो को हमें क्या करना है, लास्ट वाला जो हमारी रो है वो हम उल्टा उल्टा बुन के रेडी करेंगे। जैसे ही हमने रो सिक्स को उल्टा बुना था वैसे ही हमने रो ट्वेल्व को भी इस तरीके से उल्टा उल्टा बुन के रेडी करना है। देखिए फ्रेंड्स बहुत सिंपल और इजी डिज़ाइन है। एक बार आप इसे ध्यान से बनाएंगे छोटे से पार्ट में तो बिल्कुल आपको ये इजीली आ जाएगा। तो आप एक बार छोटे से पार्ट में बना के देखिएगा, उसके बाद ही आप अपने बड़े प्रोजेक्ट में से बनाइएगा तो बहुत ही ईजिली ये बन जाएगा। तो देखिए ये हमारी ट्वेल्व रोज़ कंप्लीट हो गई है और देखिए ये ट्वेल्व रोज़ का हमारा रिपीट पैटर्न है। देखिए बहुत सुंदर पैटर्न है, जब आप इसे बड़ा बनाएंगे तो ये बहुत सुंदर लगेगा। ये देखिए इस कलर में भी ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। ये देखिए आपको क्या करना है, बस बेसिक रो एक बार बनानी है, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली डिज़ाइन के हिसाब से बनता चला जाएगा। ये देखिए बहुत सुंदर लग रहा है। तो आपको क्या करना है, ये ट्वेल्व रोज़ को ही रिपीट करना है। देखिए इस तरीके से हमारा ये डिज़ाइन सेट हो जाएगा। ये देखिए मैंने आपको अभी यहाँ तक बना के दिखाया है। अब फिर से आपको रो वन से स्टार्ट करना है। तो देखिए बहुत सुंदर डिज़ाइन बन के रेडी हुआ है। देखिए आपको जो कलर कॉम्बिनेशन अच्छा लग रहा है आप उसमें इसे बना सकते हैं। ये देखिए दोनों कलर्स में ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। ये देखिए तो देखिए फ्रेंड्स आप इसे baby sweaters में, lady cardigan में और बेबी ड्रेसेस में, बेबी कैप में अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहें तो देखिए थोड़ा सा पार्ट में भी आप इसे बना सकते हैं। जैसे आप कोई भी sweater बना रहे हैं तो आप नीचे नीचे जैसे ये मैंने अभी एक डिज़ाइन मेरा कंप्लीट है और एक डिज़ाइन हाफ है, तो एक डिज़ाइन और बना के बस दो दो डिज़ाइन भी हम इसे नीचे नीचे sweater के बना सकते हैं, उसमें भी ये काफ़ी सुंदर लगेगा। ये देखिए, और आप चाहें तो पूरे sweater में भी इसे बना सकते हैं। ये देखिए बहुत सुंदर लग रहा है, दोनों Colours में ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो आप अपने हिसाब से जो कलर आपको पसंद है आप उसमें से बना सकते हैं, ये काफ़ी सुंदर लगता है। तो इस विंटर सीजन आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि विंटर सीजन में इस तरीके की वूल की स्वेटर्स काफ़ी गर्म होती हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया, बताने का तरीका पसंद आया, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.